नमस्ते गाइस, और आज की फाइट वीडियो में सबसे पहले बात करते हैं फेदरवेट चैंपियन ilia topuria और बीएमएफ चैंपियन max holloway के फेस टू फेस के बारे में, जहां पर दोनों फाइटर्स ने स्पेशली ilia topuria ने max holloway के साथ बहुत ज्यादा ट्रैश टॉक की है। तो इसके बारे में अगर बात करें तो सबसे पहले मैं एक चीज पॉइंट आउट करना चाहता हूं कि फाइनली फाइटर्स के बीच में फेस टू फेस वापस आ चुका है, तो ये बहुत अच्छा मार्केटिंग स्कीम है क्योंकि इससे फाइट काफी अच्छे से प्रमोट होती है। और मैं तो चाहता हूं कि ये जो डिजिटल फेस टू फेस है ये फिजिकल फेस टू फेस हो जाए, just like Jon Jones versus Daniel Cormier के बीच में हुआ था और ये नॉर्मली हम देखते हैं बॉक्सिंग में। तो दोनों फाइटर्स के बीच में जो मेन बातें हुई हैं उनको अगर कवर करें तो इस फेस टू फेस में हम देख सकते थे कि ilia topuria ने अपनी बेल्ट के साथ बीएमएफ बेल्ट को भी रखा हुआ है, जहां पर उसे यही पूछा जाता है कि उसने बीएमएफ बेल्ट को क्यों रखा है, तो ilia topuria कहता है क्योंकि वो फील करता है इस बेल्ट को रखने के लिए, तो इसीलिए उसने इस बेल्ट को अपने पास रखा हुआ है। max holloway ilia topuria के पास बीएमएफ बेल्ट को देखकर ये बोलता है कि ilia topuria एक बिगड़ा हुआ चाइल्ड है जिसने बेल्ट को बाय कर लिया है। अब जब बात आती है max holloway और जस्टिन गेची की फाइट की, तो यहां पर ilia topuria कहता है कि ये फाइट एक बोरिंग फाइट थी जहां पर ओनली लास्ट के 10 सेकंड्स एक्साइटिंग थे, बट एज अ फाइटर अगर वो देखे तो उसमें जीरो टेक्निक, जीरो स्ट्रेटेजी और वो फाइट बेसिकली एक बार फाइट थी। तो वो max holloway और जस्टिन गेची की फाइट को देखकर जरा भी इंप्रेस नहीं हुआ, बट यहां पर max holloway इसका रिप्लाई देता है कि उसके फेस को पूरे वर्ल्ड ने देखा था और वो यहां पर तो बोल रहा है कि वो इंप्रेस नहीं हुआ, बट उस टाइम पर उसका फेस तो कुछ और बता रहा था। अब ये चीज हमने पहले भी सुनी है, बट अब finally Ilia Topuria Max Holloway के सामने ये चीज बोलता है, जहां पर वो मैक्स को कहता है कि जो वो लास्ट 10 सेकंड्स में एनर्जी को शो करता है, अगर उसके पास दम है तो वो उनकी फाइट में ये फर्स्ट के 10 सेकंड्स में करके दिखाए और फिर देखिए कि उसके साथ क्या होता है। तो क्या मैक्स ये वाले चैलेंज को एक्सेप्ट करता है? तो max holloway ने इस चैलेंज को एक्सेप्ट नहीं किया है, जहां पर वो कहता है कि ilia topuria तो डेफिनेटली लाइक करेगा कि वो उसके साथ स्टार्टिंग के 10 सेकंड्स में ही ब्रॉल करने लग पड़े, क्योंकि ilia topuria अपनी हर एक फाइट में गैस आउट हो जाता है। अब इसके बाद max holloway की बेस्ट बॉक्सर की बात आती है, तो यहां पर ilia topuria कहता है कि ये एब्सोल्युटली शेम है और max holloway को ये चीज कभी भी फिर से नहीं बोलनी चाहिए। वो अपनी फाइट में कोई भी हेड मूवमेंट को नहीं शो करता है, उसकी फाइट में जीरो टेक्निक होती है, उसके पास जीरो नॉकआउट पावर है, तो वो ये चीज कैसे बोल सकता है कि वो बेस्ट बॉक्सर है। मीनवाइल उसकी बात करें तो उनकी फाइट में जब max holloway उसकी पावर को फील करेगा तो max holloway बोलेगा my goodness, Ilia Topuria कितना ज्यादा पावरफुल है। तो इसका रिप्लाई देते हुए max holloway कहता है कि वो ilia topuria की पावर को फील करने के बाद यमी बोलेगा और बोलेगा कि उसे और चाहिए। अब इसके बाद ilia topuria बात करता है कि max holloway को बेसिकली बुली किया गया था इस फाइट को लेने के लिए, उसे फोर्स किया गया, जहां पर max holloway उसके अगेंस्ट फाइट करना ही नहीं चाहता था, वो चाहता था कि वो माइकल चैंडलर या फिर कॉनर मैकचिकन के साथ फाइट करे और बेसिकली उसके साथ फाइट करने को अवॉइड कर रहा था। तो यहाँ पर max holloway कहता है कि ilia topuria नेम ले जिसने उसे ये बोला है कि वो उसे अवॉइड कर रहा है। उसने कभी भी नहीं बोला कि वो माइकल चैंडलर के साथ फाइट करेगा, बल्कि वो UFC को बोल रहा था कि उसे ilia topuria की ही फाइट चाहिए क्योंकि वो चैंपियन बनना चाहता है और वैसे भी ilia topuria अभी उसके लिए एक इजीएस्ट फाइट है। और फिर इसके बाद ilia topuria थोड़ा सा अलेक्जेंडर को भी ट्रोल करता है, जहां पर वो कहता है कि उसने एक न्यू होम को बनाया है ओल्ड फाइटर्स के लिए, जहां पर उसने ऑलरेडी अलेक्जेंडर वोल्कानोव्स्की को सेंड कर दिया है और अब उनकी फाइट के बाद max holloway को भी वो ओल्ड पीपल के होम में भेज देगा। अब लास्ट पॉइंट को कवर करें तो बेसिकली max holloway ये बोलता है कि ilia topuria का जो फाइट आईक्यू है वो बॉक्सिंग लेवल का ही नहीं है और बेसिकली ilia topuria एक हाई आईक्यू वाला बॉक्सर नहीं है। तो इसका रिप्लाई देते हुए ilia topuria कहता है कि फाइट में max holloway को पता चलेगा जब वो अपनी बॉल्स को राइट प्लेस पे रखेगा, यानी कि बेसिकली max holloway को बीट करने के बाद वो max holloway के ऊपर अपनी बॉल्स को रखेगा। तो यहां पर max holloway कहता है कि ilia topuria लाइव अपने आप को टच क्यों कर रहा है, उसे काम डाउन रहने की जरूरत है और प्रोबेबली स्पेन में अभी नाइट हो चुकी है तो उसे स्लीप कर जाना चाहिए। और फिर एंड में ilia topuria कहता है कि स्लीप की बात लगी है तो फिर फाइट में max holloway को पिलो लेके आने की जरूरत है, क्योंकि जब वो उसे नॉकआउट कर देगा तो उसे स्टार्स दिखने वाले हैं और उसे प्रोबेबली पिलो की नीड पड़ेगी। तो ये थी पूरी बातें जो max holloway और ilia topuria के बीच में हुई हैं। और टू बी ऑनेस्ट मैंने इस फेस टू फेस को बहुत ज्यादा एंजॉय किया क्योंकि काफी ज्यादा यहाँ पर ट्रैश टॉक हुई है और ये बेस्ट वे है फाइट को प्रमोट करने का। जब दोनों में से कोई एक फाइटर ट्रैश टॉक करने वाला हो तो डेफिनेटली फाइट बहुत अच्छे से प्रमोट होती है और यहाँ पर भी एग्जैक्टली सेम हो रहा है। तो UFC को चाहिए कि वो और ऐसे फेस टू फेस करवाए, बट लेट्स बी ऑनेस्ट जो मजा आता है फिजिकल फेस टू फेस देखने में वो ये जो ऑनलाइन हुआ है उसमें इतना मजा नहीं आता है। और अब moving on to the next update, तो अब बात करते हैं हैवीवेट चैंपियन Jon Jones के बारे में। तो it's looking like Jon Jones UFC 309 against former champion Stipe Miocic की फाइट में प्लान कर रहा है कि वो ग्राउंड गेम करेगा, क्योंकि recently Jon Jones Gordon Ryan और ओलंपिक गोल्ड मेडलिस्ट के साथ ट्रेनिंग कर रहा था और यहीं पर उसकी एक शॉर्ट क्लिप काफी वायरल जा रही है, जहां पर वैसे तो सिर्फ वो रेसलर के साथ ग्रैपलिंग की ट्रेनिंग कर रहा होता है, बट एकदम से I think so Jon Jones की मसल मेमोरी ने किक कर लिया, जहां पर आउट ऑफ नोवेयर वो एक फ्लाइंग नी को थ्रो करता है जो थोड़ी सी ओलंपिक रेसलर के फेस में कनेक्ट भी हो जाती है। तो Jon Jones की ट्रेनिंग काफी अच्छी जा रही है, वो वापिस आ रहे हैं अपनी फॉर्म में। तो अब let's see उसकी फाइट अगेंस्ट स्टीपे मियोचिच कैसे जाती है।
Oh, sorry. You good? <laughs>
और अब moving on to the next update, तो अब बात करते हैं डस्टिन पोरियर के एक प्रपोजल के बारे में, जहां पर वो प्रपोज करता है कि बैडेस्ट मदरफकर बेल्ट के लिए एक फोर मैन का टूर्नामेंट होना चाहिए, जहां पर वो खुद होगा, जस्टिन गेची होगा, डैन हुकर होगा and obviously BMF champion Max Holloway रहेगा।
अब ये जो डस्टिन सजेस्ट कर रहा है ये एक ही नाइट में बात कर रहा है, जहां पर वो चाहता है कि पहले वो फाइट करे जस्टिन गेची के साथ और मैक्स हॉलोवे फाइट करे डैन हुकर के साथ, और फिर दोनों में से जो विन करेगा वो फिर बीएमएफ बेल्ट के लिए फाइट करे। और यहां पर मुझे लगता है क्योंकि पहले भी डस्टिन ने ये बात कही है कि ये सारी फाइट्स हों एक ही रात में, यानी कि दो फाइटर्स जो अपनी फर्स्ट फाइट को विन करेंगे उन्हें second fight for the belt एक ही रात में करनी पड़ेगी। अब ये एक नाइट वाला कॉन्सेप्ट तो नहीं, बट ये फोर मैन का जो टूर्नामेंट है ये जब डैना वाइट को बताया गया तो डैना वाइट बहुत ज्यादा इंटरेस्टेड लग रहा था, जहां पर रिपोर्टर ये भी कहता है कि क्योंकि ये जो बीएमएफ बेल्ट है ये एक ट्रेडिशनल बेल्ट नहीं है, तो इसीलिए यहां पर अपने रूल्स को बनाया जा सकता है, फोर मैन का टूर्नामेंट करवाया जा सकता है। तो बेसिकली डैना वाइट ये सारी बातों को सुनकर बहुत ज्यादा एक्साइटेड था।
Uh, Dustin Poirier proposed a four-man tournament for the BMF title, him, Gaethje, Max, and Dan Hooker. Is that something you'd ever consider? I mean, it's BMF, so you can do make up your own rules.
Sounds fun. Never thought about it, but yeah, I love it.
And last
So that's it for today guys. ये वीडियो बेसिकली ilia topuria और max holloway के ऊपर थी। So what do you guys think about this, do let me know in the comments, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।